लौमडी और कववा बहुत पुरानी बात है एक कववा भोजन की तलाश में इधर उधर भटक रहा था परन्तु उसके हाथ कुछ ना लगा वै ठका मादा एक पेड़ पर जा बैठा अरे वाह किस्मत हो तो ऐसी उसी एक प्लेट में पनीर का एक टुकडा दिखाए दिया वो प्लेट के पास पहुचा उसने अपनी चौट से उसे उठा लिया और उड़ने लगा बहुत से कववे उसके पीछे पीछे उड़ने लगे वो भी पनीर को उससे छीनना चाहते थे वो सबको चक्मा देने में कामियाब हो गया और एक पेड़ की शाखा पर जाकर बैठ गया उधरी कहीं एक लॉमणी वहां से गुजर रही थी लॉमणी ने कववे की चौच में फसा पनीर देखा तो उसके मूँ में पानी आ गया उसने जल्वी कववे से उसका पनीर अपने कबजे में लेने की योजना बनाई और उसने कववे की ओर देखा और बोली अरे कववे भाई तुम कितने खुबसूरत हो मैं अपना परिचे तुमें देदू मैं एक बोली भाली लोम्री हूँ मेरी सहेलियों ने मुझे बताया है कि तुम्हारी आवाज में एक गजब की मिठास है क्या यह बात सही है कववा यह सुनकर हैरान रह गया आज तक तो किसी ने उसकी आवाज की तारीफ नहीं की थी परन्तु वे चुप रहा कववा अपनी मदूर आवाज में क्या तुम मेरे लिए गाना नहीं गा सकते सुनाओ न भाईया परन्तु अभी भी वे मौन था लोम्री फिर बोली क्या तुम अपनी प्यारी बहन की इतनी सी इच्छा भी पूरी नहीं कर सकते तुम कितने सुन्दर हो कववा उसके जहांसे में आ गया उसने अपनी चौच खोली और लगा काउ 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 करने अरे यह क्या पनीर उसकी चौच से निकला और जमीन पर आ गिरा लोम्री ने जट से उसे जपट लिया और खा गई लेकिन जब तक कववे को समझ में आता कि क्या हुआ लोम्री वहां से चल दी कववा उदास हो गया अब पस्ताय क्या होत जब चिडियां चुग गई खेत तबी तो कहते हैं चाप लूसों से बचो इनका विश्वास नहीं करना चाहिए